हेलो एवरीवन, आज हम कोण किसे कहते हैं उसकी परिभाषा और उसके प्रकारों के बारे में जानेंगे। साथियों, क्या आप जानते हैं कि पृथ्वी जिस पे हम रहते हैं वो 23.5 डिग्री यानी कि साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है। ठीक इसी तरह जिस घड़ी में हम रोज़ाना समय देखते हैं उस घड़ी की घंटे और मिनट की सुइयों के बीच में हमेशा कुछ ना कुछ कोण होता है, जो कि न्यूनतम zero डिग्री और अधिकतम 360 डिग्री का हो सकता है। चलिए अब जानते हैं कि कोण कहते किसे हैं। जब एक उभयनिष्ठ बिंदु से दो सरल रेखाएं या किरणें निकलती हैं तो दोनों किरणों या सरल रेखाओं के बीच में जो झुकाव होता है वह कोण कहलाता है, जिसे इंग्लिश में एंगल कहते हैं, जो न्यूनतम zero डिग्री और अधिकतम 360 डिग्री हो सकता है। चलिए अब कोण को परिभाषा से समझते हैं। यदि जब कोई रेखा अपने एक सिरे को स्थिर रखकर घूमती हुई अपनी स्थिति में परिवर्तन करती है तो रेखा के परिक्रमण की माप को कोण कहते हैं। कोण की दूसरी परिभाषा यह है कि ज्यामिति में कोण वह आकृति है जो एक बिंदु से दो सरल रेखाओं के निकलने से बनती है। कोण की अगली परिभाषा के अनुसार एक उभयनिष्ठ बिंदु से निकलने वाली दो सरल रेखाओं के झुकाव को कोण कहते हैं। अभी तक हमने जो तीन परिभाषाएं देखी, लेकिन तीनों का अर्थ एक ही निकलता है कि दो किरणों का जो झुकाव है वही कोण कहलाता है। अभी तक हमने कोण किसे कहते हैं उसके बारे में जाना। अब zero डिग्री से लेकर 360 डिग्री के बीच में जितने कोण बनते हैं उनके निश्चित माप के अकॉर्डिंग उनको अलग-अलग भागों में बांटा है, जैसे कि शून्य कोण, न्यून कोण, समकोण, अधिक कोण, सरल कोण, वृहत कोण और पूर्ण कोण। अभी इनको अलग-अलग विस्तार से समझते हैं। पहला कोण आता है शून्य कोण। जब दोनों किरणें या सरल रेखाएं एक ही दिशा में होती है और उनके बीच में कोई कोण नहीं होता है। जैसे कि दिन के 12 बजे हो तो दोनों सुइयां अपने एक ही दिशा में होती है और उनके बीच में कोण कुछ भी नहीं होता, यानी कि zero डिग्री का कोण होता है। दूसरा कोण आता है न्यून कोण, जिसे इंग्लिश में acute angle कहते हैं। ये zero डिग्री से बड़ा और 90 डिग्री से छोटा होता है। चित्र में जो दिखाया गया 40 डिग्री का कोण, ये न्यून कोण है, क्योंकि ये 90 डिग्री से छोटा और zero डिग्री से बड़ा है। अगला कोण आता है समकोण, जिसे इंग्लिश में right angle कहते हैं। ये पूर्ण रूप से 90 डिग्री का होता है और ये जब घड़ी में 3 बजे हो या 9 बजे हो उस समय अपन उसको देख सकते हैं कि उनके बीच का जो कोण होता है वो 90 डिग्री का होता है, जिसे समकोण या right angle कहते हैं।
अगला कोण आता है अधिक कोण, जिसे इंग्लिश में obtuse angle कहते हैं। ये चित्र में दिखाया गया कोण 130 डिग्री का है, जो कि 90 डिग्री से बड़ा होता है और 180 डिग्री से छोटा होता है और इसको अधिक कोण कहते हैं। नेक्स्ट कोण आता है सरल कोण, जिसे इंग्लिश में straight angle कहते हैं। ये 180 डिग्री का होता है और इस समय दोनों रेखाओं के बीच की जो दिशा है वो एक दूसरे के विपरीत होती है, यानी कि ये 180 डिग्री का होता है और जब घड़ी के अंदर छः बजे हो उस समय ये कोण 180 डिग्री का होता है। नेक्स्ट कोण आता है vrahat kon, इंग्लिश में इसे reflex angle कहते हैं और ये 180 डिग्री से बड़ा होता है और 360 डिग्री से छोटा होता है और इसे vrahat kon कहते हैं। और ये चित्र में दिखाया गया 240 डिग्री का कोण vrahat kon कहलाता है, क्योंकि ये 180 से बड़ा और 360 से छोटा होता है। सातवां और अंतिम कोण आता है पूर्ण कोण, इंग्लिश में इसे complete angle कहते हैं। इस समय जो कोण है वो पूर्ण रूप से 360 डिग्री का होता है, यानी कि स्थिति तो zero डिग्री और 360 डिग्री की एक ही होती है, लेकिन zero डिग्री में कोण शून्य होता है और 360 डिग्री में एक सुई अपना एक पूरा चक्कर लगा के अपना स्थिति उसी जगह आ जाती है जहाँ से शुरुआत की थी, तो इसे 360 डिग्री का कोण कहते हैं और यानी कि पूर्ण चक्कर लगाया है इसलिए इसे पूर्ण कोण कहते हैं। अभी तक हमने कोणों के प्रकारों को अलग-अलग जाना। अब सभी कोणों को अगर एक साथ मिला दिया जाए तो ये कुछ इस तरह से दिखेंगे, यानी कि अभी हम शुरुआत शून्य कोण से करेंगे, शून्य कोण से बड़ा nyun kon जो कि जीरो से बड़ा और 90 डिग्री से छोटा। फिर अगला कोण है समकोण जो कि पूरा 90 डिग्री का है, 90 डिग्री से बड़ा अधिक कोण जो कि 90 से बड़ा और 180 से छोटा जिसे अधिक कोण। अधिक कोण से फिर आगे आता है सरल कोण जो कि 180 डिग्री का है। 180 डिग्री से ऊपर का जो कोण है वो vrahat kon जो कि 180 से बड़ा और 360 से छोटा है। फिर लास्ट में जो कोण आता है वो पूर्ण कोण यानी कि 360 डिग्री का है। तो इस प्रकार आज हमने कोण उसकी परिभाषाओं के बारे में जाना। उम्मीद है कि आपको video ज़रूर पसंद आया होगा, इसीलिए video को like करना ना भूलें, channel को subscribe भी करें और दोस्तों के साथ video को शेयर करें। और इसी प्रकार के video देखते रहने के लिए मेरे channel पे बने रहिए aarti education के साथ। मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।